सुप्रभात बच्चों, स्वागत है आपका आपकी हिंदी की कक्षा में। अपनी हिंदी की नोटबुक निकालें। सबसे पहले बच्चे दिनांक लिखेंगे अपनी बाईं तरफ और कक्षा कार्य या गृह कार्य लिखेंगे अपनी दाईं तरफ। तो बच्चे आज हम क्या करेंगे, आज हम अपने हिंदी का कार्य करेंगे, स्वर को पहचान कर अगला स्वर लिखें। सो बच्चे यहाँ पे देखें कुछ स्वर लिखे हुए हैं ना मैंने। सो कौन सा स्वर है ये? स्वर अ। अ के बाद क्या आता है? आ। सो लिखेंगे आ। अगला स्वर है ई। ई के बाद क्या आता है? ई। ई इमली, ई ईख। ये कौन सा स्वर है? आ। आ से आम। आ के बाद कौन सा स्वर आता है? आ, ई। ई से इमली। अगला स्वर कौन सा है? ई। ई से ईख। ई, ई के बाद कौन सा स्वर आता है? ई, ऊ। ऊ से उल्लू। कौन सा स्वर है ये? उ। उ के बाद क्या आता है? ऊ। सो लिखेंगे ऊ। ओके बच्चे, सो स्वर को पहचान कर अपना अगला स्वर लिखें। Turn over the page, page पृष्ठ बदलेंगे। लिखेंगे दिनांक अपनी बाईं तरफ और गृह कक्षा कार्य अपनी दाईं तरफ। सो बच्चे आज हम लिखेंगे अपना अगला स्वर। स्वर लिखें ऊ। ऊ से ऊंट, ऊ से ऊन, ऊ से ऊंट, ऊ से ऊन। सो लिखना शुरू करेंगे। तो सबसे पहले बच्चे अपनी ब्लू लाइन पे, फर्स्ट ब्लू लाइन पे एक कर्व बनाया सेकंड ब्लू लाइन तक, फिर दूसरा कर्व बनाएंगे सेकंड से थर्ड ब्लू लाइन तक। दोनों लाइंस के बीच में एक स्लीपिंग लाइन बनाएंगे और एक स्लांटिंग लाइन ऊ। फिर से लिखेंगे, फर्स्ट कर्व बनाएंगे फर्स्ट ब्लू लाइन से सेकंड ब्लू लाइन तक, फिर सेकंड कर्व बनाएंगे सेकंड ब्लू लाइन से थर्ड ब्लू लाइन तक। दोनों लाइंस के अंदर जो ब्लू लाइन है उस पर एक छोटी सी स्लीपिंग लाइन और स्लांटिंग लाइन ब्लू लाइन तक और ऊपर स्लीपिंग लाइन। ऊ, ऊ से ऊंट, ऊ से ऊंट, ऊ से ऊन, ऊ से ऊंट। सो बच्चे ये आपका गृह कार्य। स्वर लिखें ऊ और स्वर को पहचान कर अपना अगला स्वर लिखें। सो बच्चे bye, have a nice day, take care and stay safe.